Dr. Vinod Pankaj Mishra and you are welcome in my YouTube channel Pankaj Institute of English. So dear friends, I am here with English speaking practice sentences. Dear friends, आज जिन सेंटेंसेस की मैं आपको इंग्लिश बता रहा हूँ कि इनको इंग्लिश में कैसे बोलते हैं या कैसे ट्रांसलेशन करते हैं, वो इस प्रकार से हैं। मेरी चाय गर्म कर दो, मेरा जी मिचला रहा है, आप नीचे गिर सकते हैं, यह अनजाने में हुआ, आपको बुरा क्यों लगा, कोई मेरी बात नहीं सुनता, क्या आपको सुनने में कठिनाई है, ये किसका नंबर है, ये नंबर जाना पहचाना है, मैंने अपना वादा निभाया, कब से कब तक, तेल वाली चीज़ें कम करो, मुझे कुछ बताना है लेकिन एक शर्त पर। तो डियर फ्रेंड्स, यदि आप भी इस प्रकार के सेंटेंस इंग्लिश में सीखना चाहते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो जब भी अपलोड हों तो उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तथा इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। जब आपकी चाय थोड़ी देर तक हो जाती है और आप नहीं पीते हैं तो कहते हैं कि मेरी चाय गरम कर दो, तो इसको बोलेंगे हीट अप माई, इसको बोलेंगे heat up my tea, heat up my tea यानी मेरी चाय गरम कर दो। मेरा जी मिचला रहा है। कभी कभार जब आप देर रात तक जागते हैं या इंडाइजेशन की वजह से ऐसा लगता है कि आपको उल्टी होने, वॉमिटिंग होने वाली है, तो आप कहते हैं कि मेरा जी मिचला रहा है, तो इसको बोलेंगे I am, I am feeling, I am feeling nausea, I am feeling nausea. मैं, मुझे मेरा जी मिचला रहा है या मुझे अच्छा ऐसा लग रहा है जैसे उल्टी हो जाएगी, तो आप कहते हैं I am feeling nausea. Next sentence लिखा हुआ है कि जब कभी आप देखते हैं कुछ बच्चे रहते हैं वो छत के ऊपर बिल्कुल किनारे में पतंग उड़ा रहे होते हैं, तो यदि आप कहना चाहते हैं कि भाई उधर से आगे आ जाओ, आप नीचे गिर सकते हैं, तो इसको बोलेंगे you may, you may fall down, you may fall down, आप नीचे गिर सकते हैं। कुछ काम ऐसे होते हैं जो हमसे गलती से होते हैं, कुछ काम ऐसे होते हैं जो हमसे अनजाने में होते हैं। तो यदि आप कहना चाहते हैं कि ये अनजाने में हुआ तो बोलेंगे it was done, it was done unknowingly, unknowingly, unknowingly मतलब होता है अनजाने में। It was done unknowingly, ये गलती से, ये अनजाने में हुआ। कभी कभार हम किसी भी व्यक्ति को कहते रहते हैं और कहना किसी को चाहते हैं, बुरा कोई मान जाता है। तो यदि आप कहना चाहते हैं कि जब आपने गलती नहीं की, मैं उसको डांट रहा था, तो आपको बुरा क्यों लगा, तो इसको बोलेंगे why, did you, why did you feel bad, why did you feel bad, आपको बुरा क्यों लगा। जब आप किसी भी व्यक्ति से किसी काम के लिए कहते हैं और वो तुरंत नहीं करता है और दो, दो चार बार ऐसी बात हो जाती है तो आप कहते हैं कोई मेरी बात नहीं सुनता है, कोई मेरी बात नहीं सुनता है, nobody listen to me, nobody listen to me. इसका मतलब ये भी होता है कि कोई मेरी आज्ञा का पालन नहीं करता है, nobody listen to me. किसी, जब उसको मैंने बार बार आवाज़ दी फिर भी वह मेरी आवाज़ सुनने पर उसने नहीं देखा ना ही आया, तो मैं उसके पास जाकर बोला क्या आपको सुनने में कठिनाई है, यानी कि क्या आपको तेज़ी से सुनाई देता है, तो इसको बोलेंगे are you, are you hard of, hard of hearing, are you hard of hearing, क्या आपको सुनने में कठिनाई है। जब कभी किसी का फ़ोन आता है और उसमें कोई नाम नहीं लिखा रहता है तो आप पूछते हैं ये किसका नंबर है, ये किसका नंबर है, तो इसको बोलेंगे whose number is this, whose number is this. इसी प्रकार कोई भी चीज़ को आप पूछना चाहते हैं कि किसका है, whose shirt is this, whose pen is this, whose house is this, whose shop is this, आप बहुत सारे सेंटेंस भी बना सकते हैं। किसी भी नंबर को देख करके यदि आपको लगता है कि ये नंबर जाना पहचाना है तो बोलते हैं ये नंबर जाना पहचाना है, तो इसको बोलते हैं this number is, this number is well known. Well known मतलब अच्छी तरह जाना पहचाना, this number is well known. उसने बोला चूंकि मैंने आपसे ऐसा बोला था कि मैं ऐसा करूंगा, मैंने अपना वादा निभाया, मैंने अपना वादा निभाया, तो इसको बोलेंगे I kept my promise, I kept my promise, I kept my promise, मैंने अपना वादा निभाया। कई बार बोलते हैं कि आपके एग्ज़ाम जो हैं वो शुरू होने वाले हैं या उसका प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है, उसका ऑफिस जो है वो शुरू होने वाला है, तो इसको बोलते हैं कि कब से कब तक, कब से कब तक, इसको इंग्लिश में बोलेंगे from when to when, from when to when, कब से कब तक।
कब से कब तक। तेल वाली चीज़ें सभी डॉक्टर या जितने अच्छे लोग होते हैं वो हमको सलाह देते हैं कि यदि आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तो तेल वाली चीज़ें कम करो, तेल वाली चीज़ें कम करो। इसको बोलेंगे cut down oily, cut down oily. मुझे कुछ बताना है। जब किसी व्यक्ति के साथ अपना कोई सीक्रेट आप बताना चाहते हैं, कोई राज बताना चाहते हैं, तो बोलते हैं मुझे कुछ बताना है, तो इसको बोलेंगे I have to share something, I have to share something, मुझे कुछ बताना है, I have to share something. कई बार हम ऐसे बोलते हैं कि मैं आपका ये काम करूँगा लेकिन एक शर्त पर, तो लेकिन एक शर्त पर इसको बोलेंगे but on one condition, but on condition, लेकिन एक शर्त पर। तो इस प्रकार से ये सेंटेंस है। These are some sentences which we use in our daily life. इसी प्रकार के सेंटेंस हम अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं। तो if you also want to speak these of these sentences in English, then practice these sentences by uh, reading again and again or writing again and again or even listening again and again. इन सेंटेंसेस को आप बार-बार पढ़िए, बार-बार लिखिए, केवल बार-बार सुनिए, तो आप इनके, आप इन सेंटेंसेस को यूज कर सकते हैं। देखते हैं एक बार शुरू से लेके लास्ट तक। मेरी चाय गर्म कर दो, heat up of, heat up my tea, heat up my tea. मेरा जी मिचला रहा है, I am feeling nausea, I am feeling nausea. आप नीचे गिर सकते हैं, you may fall down, you may fall down. यह अनजाने में हुआ, it was done unknowingly, it was done unknowingly. आपको बुरा क्यों लगा, why did you feel bad, why did you feel bad. कोई मेरी बात नहीं सुनता, nobody listen to me, nobody listen to me. क्या आपको सुनने में कठिनाई है, are you hard of hearing, are you hard of hearing. ये किसका नंबर है, whose number is this, whose number is this. ये नंबर जाना पहचाना है, this number is well known, this number is well known. मैंने अपना वादा निभाया, I kept my promise, I kept my promise. कब से कब तक, from when to when, from when to when. तेल वाली चीज़ें कम करो, cut down oily, cut down oily. मुझे कुछ बताना है, I have to share something, I have to share something, लेकिन एक शर्त पर, but on one condition, but on one condition. तो डियर फ्रेंड्स, यदि आपको इस प्रकार के सेंटेंस पसंद आए हो तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और यदि आप चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो जब भी अपलोड हों तो उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching.